कि सो टोड़े वी आप अगर अपने बुक में देखा तो यही कोश्यन ने फिर्स्ट एंड और कॉमन दिफ्रेंस ऑफ अरिथमेटिक प्रोग्रिशन इस सिक्स एंड फाइंड अब बारी हमारे दुसरे फॉर्मिला को अपलाई करने की जो मैंने आपको इंट्रोडक्शन वार यहां पर हमने फाइंड आपनेवार अहीं कसे लिए एक्साइस में यह वहाला फार्मिला अप्लाई करने करने वाले हैं तो देखते हैं क्या है है सबसे पहले हमें पैस्ट या फिर टी तोहां पैस पर items नन ऑन भास हमारे पां इस धर्मिला में एक की जरौए टी Classic की नहीं तो यहाँ पर हम a is equals to 6 लेंगे first term यानि कि a या फिर t1 तो a is equals to 6 comma d is equals to 3 क्योंकि यहाँ पर common difference is equals to 3 है first term and common difference 6 and 3 यहाँ पर हमने लिख लिया as a given अभी हाँ पर हमें formula apply करेंगे sn is equals to n upon 2 2a plus n minus 1 into d अभी हम यहाँ पर यह वाला formula ही क्यों apply करें क्यों apply करेंगे because हाँ पर s27 बोला है find out करने के लिए अगर t27 बोला होता है तो हम t वाला formula tn का apply करते अभी हाँ यहाँ पर sn बोला है करके हम यहाँ पर sn का formula apply करेंगे ओके यहाँ पर formula sn is equals to n upon 2 2a plus n minus 1 into d ओके यह formula आपको यादी करना पड़ेगा कोई option नहीं है यहाँ पर भी लिखते हैं हमें find क्या करना s27 तो यहाँ पर हम लिखेंगे s27 is equals to अभी मैंने बोला था n की value को यह से find out करनी है यहाँ पर n कहाँ पर लिखा यहाँ तो यहाँ पर n की जगे क्या है 27 तो आपको easily पता चल जाएगी कि n की value 27 because यहाँ पर s27 find करना है तो n की जगे 27 अपर 2 2 इंटो a की value हमें given as 6 plus n-1 that is n यहाँ पर हमें पता है 27 तो 27 minus 1 into d is equals to 3 okay same ऐसे formula में apply कर देना है और solve करना है solve बाशे करेंगे 27 upon 2 6 तो 12 plus 27 minus 1 is equals to 6 into 3 as it is so s27 is equals to 27 upon 2 into 12 plus 26 into 3 क्या होता है 78 okay so अभी आगे तो इसमें क्या करना है सिहाँ पर आगे अभी 27 is equals to 27 upon 2 as it is into 90 okay so 21s are 2, 245s are 90 तो यहाँ पर हमें 27 into 45 करना है और easily हमें answer के मिल जाएगा s27 is equals to 1215 और हमें question में यही find out करने के लिए कहा गया था s27 into करने के लिए बूरी थी यह इतना easy है आपको simply formula में put कर देना और जो भी answer आएगा वो आपको final answer होगा ओके अभी देखते हैं आगे questions so यह है आपका question number 3 आपके exercise का question number 3 यह और second question relate करता है इसलिए मैं third वाला ले लेती हूँ इससे आपको दोनों easily पता चल जाएं क्या करना है so यहाँ पर find the sum of all even numbers अभी यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि हमें यहाँ पर सारे even numbers between 1 and 350 solve करने हैं मतलब निकालने हैं और आपके दूसरे वाले question में क्या है find the sum of first 123 even natural number ओके यहाँ पर 123 आपके पिछले समय 123 है और यहाँ पर 350 है तो इस same ही यह दोनों questions तो इसलिए मैंने third वाले लिया है same ही इसी process से आपको second वाला भी solve करना है क्योंकि वहाँ पर भी हमें even natural number ही निकारना और natural number भी 1 से start होता है तो आपको easy पड़ेगा मतलब आप दोनों इसी वे से solve करो जैसा मैं आपको यह वाला बताने वाली हूँ ओके तो आगे देखते है तो पहले हमें क्या करना है क्या होते है अभी 1 से start होता है पर इवन बोला है तो 246810 राइट तो हमें ऐसे करना है मतलब 246810 से 2 से मल्टिप्रिकेशन वाले हैं उन्हें भी इवन नाचल नंबर बोलेंगे यहां पर हम कुछ-कुछ नंबर लिख लेंगा लास्ट वाला जो होगा वह 348 होगा ओके सो मतलब 2 से मल्टिप्रिकेशन नहीं हो सकते बर 22 का डिफ्रेंस जो भी होते जाएगा वही हम इवन नाचल नंबर लेंगे ओके 1 & 350 के बीच में बोला गया है तो इसलिए हम 1 & 350 के उसमें 350 इंक्लूडर नहीं होगा क्योंकि यहां पर बिट्वीन लिखा है ओके सो आप अगर इससे कंसिडर करें 2 का मल्टिप्लिकेशन तो भी वह करेक्ट है और अगर वह आप 2 का डिफ्रेंस का यह करते हैं कर लेते हैं तो भी वह सेम ही होगा तो अभी इसके बाद देखते हैं तो 1 & 350 के बीच में कितने नाच्रल नंबर्स होते हैं वह हमें फाइंड आट करना और यहां पर हमने कुछ लिख लिए हैं यहां पर 348 लिखा है विकास हम 350 कंसिडर नहीं करने वाले हैं क्योंकि बिट् करने चीज यहां बाद है तो यहां पर फेला नंसर COM 28 मायने सटी वाली सेफ से फॉस्टीत को मायनिस करदें यह व हमें इस एकौस तो तू मिल गया भी तो हमने तो पूरा लिखने जाएंगा तो बहुत टाइम लगेगा इसले हम इसली फॉर्मिला में पूट करके निकाल लेंगे तो हमारा पहले वाला फॉर्मिला TN is equals to A plus N minus 1 into D यहाँ पर टोटल नंबर बोला है तो इसले हम TN लेंगे हमें यहाँ पर SN नहीं लेना है तो यहाँ पर अगर हमें टोटल नंबर की जीच का निकालना है तो हम उसके लिए TN वाला फॉर्मिला अपलाए करते हैं तो TN is equals to A plus N minus 1 into D TN की जेगे पर हम क्या लिखेंगे जो हमाई पास वैलियो 348 A की वैलियो है 2 प्लस N की वैलियो अभी हमें पता नहीं है यहाँ पर N की वैलियो हमें पता नहीं हमें निकालना है इसलिए हम उसे as it is carry करेंगे और D की वैलियो 2 348 is equals to 2 plus 2 into N 2 N minus 2 is a 2 उसका सिप इसका multiplication कर लेना है और यह 2 as it is रहेगा 348 is equals to 8 plus 2 minus 2 cancel हो गया 2 N so 2 N is equals to 348 हो गया तहाँ पर हम इस 2 को नीचे लेके जाएंगे यहाँ पर 348 के डिवाइट कर देंगे तो इसका answer आजेगा 174 तो अभी आगे क्या करना है आपको t1 मिल गया t1 एक यहां पर देखो SN SN का मतलब क्या sum of all numbers TN मतलब क्या total number तो हमने पहले तो total number निकाल लिया उससे हमें n मिल गया अभी SN यानि कि sum of all numbers तो इसके लिए अभी हम आपस T1 अवैलेबल है और TN तो हमें वह हाड वाला formula अप्लाएं करने कोई जरूत नहीं बड़ा वाला हम आपना तीसरा formula अगर इंट्रोड़क्शन देखो तो मैंने एक्स्प्लेइन भी कर रहा हूँ यह formula हमें apply करना है तो यहां पर हमें T1 पता है TN पता है या SN पता है कुछ भी पता है तो हम यह वाला इंट्रोड प्लस टूट्रोड प्लस टूट्रोड प्लस टूट्रोड टूट्रोड अगर देखते हैं अभी हम उसको मुल्टिप्लिकेशन कर देंगे 87 इंट्रीफिफिटी तो आ जाएगा हमारे पासांसर SN इस इकोज तो 30,450 ओके सब्सक्राइब कर देखते हैं अभी आपका अगला सम फोर्थ वाला यह है इनन अरिफ्मेटिक प्रोडिशन 19 तर्म इस 52 और 38 तर्म इस 128 find the sum of first 56 terms ओके सो यहां पर क्या करना है आपको 19 तर्म 52 दिया हुआ है और 38 तर्म 128 दिया हुआ है तो 19 और T38 तो हमें अल्री दिया हुआ है find the sum of बोला है total number नहीं बोला है sum of बोला है तो total number के लिए हमें equations find out करने पड़ेंगे पहले दोनों के लिए proper because हमें यहां पर T19 और T38 given है S का कुछ given नहीं है पर हमें S56 find out करना है तो TN is equals to A plus N minus 1D हमारा normal formula यहां पर हम T19 is equals to A plus N की value क्या है 19 minus 1 into D तो हमें यह वाला equation मिल जाए T19 is equals to A plus 18D वहां पर हमें T19 के value पता है इसले 52 is equals to A plus 18D ऐसा लिए equation number 1 करी करेंगे और ऐसा same करके 38 वाली के लिए भी करेंगे तो वहां पर हमें दूसरा equation क्या मिल जाएगा 128 is equals to A plus 37D हमें N की value पता है put कर देंगे T38 की value put कर देंगे तो हमें equation 2 मिल जाएगा अभी हमारे usually हमें से simultaneously solve कर लेंगे तो A plus 18D is equals to 52 A plus 37D is equals to 128 यहां पर हमें दो equations मिले वह हैं उन्हें हम लिख लेंगे उपर नीचे और solve कर लेंगे यहां पर हमें क्या मिलता है हमें यहां पर science change कर देंगे A cancel 37 minus 18 sorry 18 minus 37 minus 19 और 52 minus 128 minus 76 ओके by equation 1 and 2 D is equals to यह नीचे आ जाएगा तो यहां पर 19 for the 76 तो D is equals to 4 ओके तो यहां पर क्या करेंगे substitute करेंगे value of D तो D is equals to formula हमें इस equation number 1 पर हम substitute कर देंगे so we get 80 A is A plus 18 D पहले वाली equation में ही करते हैं usually so A plus 18 D is equals to 52 A plus 18 D की value है 4 is equals to 52 so A plus 18 for the 72 equals to 52 A is equals to 52 और यह 72 को minus कर देंगे जाता कि हमें A की value मिल जाया तो 52 minus 70 हमें A की value क्या मिल गई A is equals to minus 20 ओके ना अभी क्या करना है A की value मिल गई D की value में पता है अभी हमें क्या करना है simply S56 का formula लगा देना है okay अभी हमें यहां पर T1 वगएरे की value नहीं पता इसले हम दूसरा formula अपलाए नहीं कर सकते हमें यह वाला formula ही apply करना पड़ेगा तो S N is equals to N upon 2 2 A plus N minus 1 into D okay पहुत यह formula आपको easily याद भी हो जाएंगे देखो मुझे आभी तक राटा हुआ है इसा formula S56 is equals to 56 upon 2 56 क्यों क्योंकि N की value 56 है 2 into minus 20 क्यों क्योंकि A की value minus 20 है plus N is equals to 56 so that's why 56 minus 1 into 4 so S56 is equals to 56 upon 2 28 is equals to sorry bracket 20 to the minus 40 plus sorry minus 20 into 2 minus 40 plus 55 56 minus 1 55 into 4 S56 is equals to 28 bracket minus 40 plus 55 into 4 220 S56 is equals to 28 into 180 S56 is equals to 5040 so that's why we finally get the sum of first 56 terms is 5040 okay so this sum ऐसा ही है अभी अगले देखते हैं कैसे है so आपका यह question यह आपके book का ही है तो मैंने मतलब यह tables आपके book में already बने हुए है तो मैं यहीं पर समझा देती हो आपको तो यहाँ पर देखे क्या करना है यहाँ पर क्या लिखा complete the following activity to find the sum of natural numbers from 1 to 140 which are divisible by 4 okay so यहाँ पर क्या है from 1 to 140 natural numbers divisible by 4 तो यहाँ पर इनने को इस लिखा हुआ है 4 8 तो इनने लिखा हुआ है तो यहाँ पर हमें क्या find out करना है number यानि कि कितने मतलब sum of natural number है यानि कि हमें ascent find out करना है तो हम सभ से पहले क्या लिखना है यहाँ पर तो यहाँ पर लिख देंगे इसके बाद हम n की value find out करने के लिए क्या करना पड़ेगा tn का formula लगाना पड़ेगा जैसा कि हमें पता है total number find out करने के लिए tn का formula लगता है a plus n minus 1 into d यहाँ पर already given है so 136, 136 क्यों लिए है क्योंकि यहाँ पर tn 136 है तो उन्हें 136 equals to a की value क्या है 4 plus n minus 1 into n की value हमें यहाँ पर नहीं पता है तो हम उसे as it is लेंगे into d की value क्या है 4 है तो यहाँ पर हमी क्या मिल जाएगा अभी 4 plus 4 n minus 1 हम अगर total पूरा अगर solve करते हैं तो यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर मैंने solve किया है तो अगर हम इस से वाली equation को solve करते हैं लिए और फिर यह plus 4 minus 4 cancel हो जाएगा तो बचेगा यहाँ पर 4 n is equals to 36 n is equals to 134 136 upon 4 कर लेंगे तो n की value में 34 मिल जाएगी तो हम यहाँ पर लिख देते हैं n की value 34 अभी हमें कौन सा formula apply करना है because हमें यहाँ पर क्या बोला sum of okay so sum find out करने के लिए हमें sn का formula apply करना पड़ेगा तो उसके लिए हमें क्या करना है यहाँ पर sn कितना है हमारा s34 है okay so यहाँ पर n हमने 34 तो sn के लिए का हमने n के लिए 34 लिख दिया is equals to n upon 2 गोला है न तो यहाँ पर 34 upon 2 यहाँ पर n upon 2 कहा है तो यहाँ पर 34 upon 2 क्योंकि हमें 34 upon 34 हमें n find out करना है so is equals to 2 into a की value कहा है 4 plus 34 minus 1 into d की value कहा है 4 तो यहाँ पर ऐसे लिख लेना है हमें और इसके आगे solve कैसे करना है 2 अन्जा 2 2 अन्जा 2, 2 अन्जा 2, 2 अन्जा 14 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 17 उसके बाद क्या करना है इस ब्रैकेट कैसे solve करना है 4 to the 8 तो यहाँ पर 8 लिख देते हैं plus 34 minus 1 कितना होगा 33 into 4 तो यह से हमारे यह बन गया तो इसके बाद हम कैसे लिख लेते है 17 ब्रैकेट 8 plus 33 into 4 उके इसके बाद क्या करेंगे 17 4 3 12 carry 1 4 3 12 1 13 तो 132 हो गया उसके बाद 17 132 plus 8 कितना होगा 140 तो यहाँ पर 17 into शारी आपको दिख रहा नहीं होगा 17 into 140 कितना होगा 17 मैं कर देती हूँ तो यहाँ पर इसकी वैली 2380 हो जाएगी ओके तो यहाँ पर हमें finally 2380 तो हम उसके यहाँ पर 2380 ऐसे लिख देंगे वैसे मैंने यहाँ पर अभी लाइव कालकुलेशन किया है तो में भी यह गलत हो सकता है तो एक बार आप चेक कर लिजिए वैसे मुझे लगता है कि यह करेक्ट है बाकी स्टेप सेम है आपको as it is इससे solve परना है तो अभी हम आपके आगले question को लेते है यह वाला question तो अभी direct notebook की तरह चबते है तो यह वाला है आपका आगला question sum of first 55 terms of an arithmetic progression is 3300 यहाँ कि 3300 find it's 28 terms तो यहाँ पर क्या बोला है अभी हमें कि S55 क्या है 3300 यहाँ पर sum of बोला है आप यह चीज का ध्यान रुखिए अगर आपको question नहीं समझ में आते हैं कि इसमें कौन सा formula apply करना है तो आपको देखना है total number है या sum है अगर sum है तो S55 है अगर total number है तो T55 है तो sum of first 55 number तो S55 given है 3300 find it's 28 term तो हमें 28 है नी कि T28 find out करना है 28 term बोला है find out करने के लिए इसलिए T28 ओके तो देखते हैं यहाँ पर आप देखो आपको S1 का formula दिया हुए N upon 2 2A plus N minus 1 into D ओके यहाँ पर सिंप्ली आपको S56 जो कि आपको वहाँ पर given है N is equals to 56 56 upon 2 2 into A plus 55 minus 56 minus 1 सौरी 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 55 upon 2 2A plus 55 minus 1 into D 3300 यहाँ को given S55 की value हम इसे put कर दिंगे 55 upon 2 as it is 2A plus 55 minus 1 54 D ओके 3300 यहाँ पर है इसको हम उपर multiply कर लेंगे औके और यह 55 नीचे आ जाएगा ओके यहाँ पर यहाँ इसे होता है अगर यहाँ P equals to के साइड में आप यह ऐसा है तो यह उपर चाल जाएगा numerator में multiply हो जाएगा और यह denominator में आ जाएगा सो हम उसे इसी format में लिख लेते हैं equals to 2 bracket A plus 27 D क्यों हमने ऐसा क्यों लिया 2 bracket A plus 27 D because 27 to the 54 राइट इसके लिए हमने इसको 2 bracket कर लिया 12 उसके बाद हमें finally आप इसको करके देखिए एक बार तभी आपको समझ में आएगा इसा calculation already मैंने खिया है तो मैं आपको दिखा देती हूं सो यहाँ पर यह calculation already done है सो यहाँ पर अभी यह वाला 2 भी हमने नीचे ले लिया है ताकि यह वाला equation हमें नार्मली मिल जाए इसलिए यह वाला 2 अगर denominator में है तो उपर जाके multiply होगा अगर numerator में है तो नीचे multiply होगा यह इतना normal सा case है और इसके बाद हमने इससे solve किया यह आया फिर last में हमने 11 इन्टू 6 11 इन्टू 60 660 आया है यहाँ पर 60 आगया हमारा T28 find out करना तो हमें उसके T28 find out करने के लिए TN का formula आगया यहाँ पर A plus N minus 1D into D T28 is equals to A plus 28 minus 1 into D because हमें T28 की value find करनी हमें पता नहीं T28 is equals to A plus 27D यहाँ पर हमें easily पता चल गया 28 minus 1 क्या होगा 27D और यहाँ पर हमारा पस already A plus 27D की value है तो यहाँ पर हम उसे put कर देंगे तो यहाँ पर भी T28 की value 60 हमें मिल जाती है तो यहाँ पर हमें from 1 यादि कि from equation 1 हमें यह value पता चल गई हमने इसलिए इसे find out करा था T28 is equals to is that 28th term of is 60 अब यह वाले sum में तो इतने हैं अगले sum की तरफ जाते हैं यह आपका अगला sum है sum number 7 यहाँ का question देखते हैं in an arithmetic proportion sum of terms 3 terms is 27 वहाँ पर लिखा होगा sum of 3 consecutive terms is same है यह दोनों same ही sentences है and their product is 504 find the terms assume that 3 consecutive terms is in AP AD, A-D, A and A plus D अगर 3 consecutive terms की बात करें तो एक minus वाला लेते हैं इक common वाला लेते हैं उसके आगे वाले addition वाला लेते हैं इन्निके A-D, A and A plus D यहाँ पर आपके schools में classes में सिखाया भी गया होगा ऐसे कि मतलब लिए 4 रहा तो क्या लेते हैं 4 consecutive term रहा तो क्या लेते हैं 5 रहा तो क्या लेते हैं 6 रहा तो क्या लेते हैं तो अभी हम क्या करेंगे और आपके question में भी given है तो आपको टेंशन लेनी के जरूरत नहीं है okay so their sum is 27 यहां पर given है 27 okay so यहां पर आपको क्या करना है normally इसे add करकर करके यहां पर equals to 27 करके लिख देना है so a minus d plus a plus a plus d okay इसका bracket निकाल देना completely equals to 27 हो गया अभी क्या करना है 3a a plus a plus a क्या हो गया 3a is equals to 27 क्यों क्योंकि यह plus d और minus d cut हो जाएगा और यहां पर सिर्फ 3a बचेगा तो यहां पर 3a equals to 27 तो a is equals to हमें यहां पर 27 upon 3 a की value दो हमें मिल गई next so यहां पर a is equals to 9 okay 27 upon 3 is 9 so their product is 504 महां पर question में आपको कि उसका product क्या है and their product is 504 so यहां पर हम उसका product करके भी देख लेंगे okay तो यहां पर हमने वहां पर सम पहले देखा सम जो था उसका वैसे निकाल हमने एक वैले हो अभी हम product के साथ निकालते हैं तो product क्या होगा a minus d into a into a plus d plus sign किजए को आपको सिर्फ नार्मली multiplication sign लगा दी नहीं है यहां पर अभी a into a a square minus d into d d square into 9 ओके यहां पर a square minus d square into 9 is equals to 504 ओके आपको बता दूँ कि यहां पर a square plus d minus d square कैसे आया तो यहां पर हमने a minus d और a plus d आपने फॉर्मिला सुना होगा a minus b a plus b a square minus b square ओके तो हमने वही फॉर्मिला यहां पर अप्लाई किया तो यह दोनों तो हमने multiply कर दिये अभी बच्चा यह a ओके तो हमाई पस a की value क्या है 9 ओके यहां पर हम इस लिए यहां पर multiply by 9 किया ओके is equals to 504 ठीके तो अभी हम इसके आगे देखते हैं तो यहां पर a square minus d square given है a की value क्या है यहां पर 9 तो 9 का square हो जाएगा ओके यहां पर 9 square 81 हो जाएगा minus d square as it is और यह जो 9 है यहां पर हम directly multiply कर देंगे 504 के नीचे sorry divide कर देंगे 504 upon 9 आ गया और यह a square minus d square यहां पर 81 आ गया अभी हम देखते है minus d square minus d square is equals to 56 minus 81 कैसे क्या minus d square is equals to यहां पर हमने यह 9 से divide कर दिया और 9 से cancel कर दिया इसको और यह वाला 81 यहां पर ला दिया 56 जा 504 हो गया तो 56 यहां पर minus 81 यहां है तो minus यहां पर हो जाएगा तो यहां पर minus d square is equals to minus 25 d square is equals to 25 so d is equals to plus or minus 5 अभी इसके बाद हम देखते है if a is equals to 9 and d is equals to 5 then अभी यहां पर हमें a is equals to 9 पता है d is equals to 5 पता है then इसके आगे क्या करना है a minus d is equals to 9 minus 5 is equals to 4 so a is equals to 9 right okay therefore a is equals to 9 a plus d तो 9 plus 5 कर देंगे अभी हमें जो तीनों equation मिले थे starting में a minus d a plus d और a तो वो सब यहां पर हमें उन सब में a की value पुट करके हमें a और d की value पुट करके हमें answer निकालना है यहां पर 9 minus 5 4 हो गया यहां पर a plus d 9 plus 5 क्या हो गया 14 हो गया और if a is equals to 9 and d is equals to minus 5 अभी हमें प्लस वाले 5 का तो निकाल लिया पर यहां पर प्लस और माइनस दोना है तो इसलिए हमें a is equals to 9 okay so a plus d वाला करेंगे और 9 plus minus 5 9 minus 5 is equals to 4 अभी आप सेच रहे होंगे a क्यों नहीं लिया यहां पर a is equals to 9 होँआ पर कुछ plus minus नहीं इसलिए हमने as it is 9 लिख दिया ओके तो अभी आप देखो हुए है यहां पर मैंने नोट लिखा है त्री कंजिक्यूटिव टर्म इन दा अरिफ्मेटिक प्रोग्रेशन और 4 9 14 और 14 9 4 आप प्लस का करो मैंने करो थोड़ा ओल्टा दिख रहे है पर वही नंबर आपको यहां पर दिखने थ्री कंजिक्यूटिव टर्म में अगला कुछिशन देखते हैं यह आपका आगला कुछिशन फाइं फॉर कंजिक्यूटिव टर्म इन एन एप कुछिशन नंबर एट है ओके फूस सम इस ट्वैल एंड सम और फॉर्थ टर्म इस फॉर्टीन ओके सिहां पर क्या करना है हमें यहां पर यहां पर भी बोला है कि वही आजिम करना है अब यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर कंजिक्यूटिव टर्म के लिए कौन से यूज करना है थो फॉर्ड कंजिकूटिव टर्म के लिए हम यह यूँज करेंगे ओके सम है 12 तो अहुआ पर पहले सम का निकाल देते हैंसलो मिश्व टोलु विए हम पिछले प्लनी सम को जैसे ही हमें यहां पर 4 a plus 2d यहाँ पे 4a थे इसलिए हमने add कर दिया और 2d ओके तो यहाँ पे 2d लिख दिया और यह a plus d और 1 minus d cancel हो जाएगा तो उसका कोई meaning नहीं है equals to 12 2a plus d ओके तो यहाँ पे हमने d क्यों लिखा है खाली क्योंकि हमने यहाँ पे यह 2 को यहाँ नीचे लाके 12 से डिवाइड कर दिया तो यह 2 6 12 हो गया तो यहाँ पे हमें 2a plus d equals to 6 यह question number 1 मिल गया अभी हमारा अगला यह क्या है condition कि sum of fourth and third term is 14 ओके हमें fourth or third term इन दोनों का ही addition करना है because यहाँ पे sum of fourth and third term बोला है आपके question में okay so a plus d और a plus 2d यह दोनों का addition करके equals to 14 यहाँ पे 14 दिया हो इसलिए फिर उसके बाद हम क्या करेंगे इसका usual multiplication कर देंगे okay addition कर देंगे तो a plus a 2a और 2d plus d 3d equals to 14 यह हमारा मिल गया equation number 2 हम इसे normal simultaneous equation से solve कर लेंगे उपर नीचे लिखा और यहाँ पे 2a 2a cancel कर दिया है यहाँ पे minus sign changes करके उसके बाद यहाँ पे 3d minus d sorry d minus 3d उपर d है इसलिए तो यहाँ पे minus 2d हो गया और उसके बाद 6 minus 14 minus 8 तो minus minus तो cancel हो जाएगा 2forza 8 तो d is equals to हमें क्या मिल गया है यहाँ पे 4 अब इसके आगे देखते हैं substituting d is equals to 4 in equation 1 हम usually यही करते हैं equation number 1 में उसे put करते हैं 2a plus d is equals to 6 so 2a plus 4 d की value 4 है slave 4 is equals to 6 2a is equals to 6 minus 4 उसके बाद 2a is equals to 6 minus 4 क्या होता है 2 so a की value में क्या मिल गए 2 upon 2 that is equals to 1 तो यहाँ पे हमें a की value मिल गए d की value मिल गए अभी आगे क्या करना है हमें अभी इसको हमारी equations हमने लिए हूँ है starting में उनमें इसे put कर देना है d की value और a की value so a minus d is equals to 1 minus 4 minus 3 a तो 1 ही रहेगा a plus d is equals to 1 plus 4 5 और a plus 2d is equals to 1 plus 2 into 4 1 plus 8 so सारे चारो consecutive terms में हमने यह पुट करके हमने चार numbers निकालें minus 3 1 5 और 9 okay so यही हमारे चारो answer है हमारे चारो consecutive terms है okay so अभी अगला question देखते है यह आखरी question है पता है थोड़ा video लंबा हो गया है पर आपको मुझे पूरा hope है कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा तो आखरी सम लेते हैं भी if the 9th term of an ap is 0 then show that the 29th term is twice the 19th term t9 is equals to 0 okay 9th term of ap is 0 बोला है तो t9 0 हो जाएगा show t29 is equals to 2t29 यहां पर क्या बोला है 29th term is twice the 29th term यह हमें show करना है यहां पर question में okay तो यहां पर हम tn is equals to a plus n minus 1d यह वाला formula इसलिए लेंगे क्योंकि यहां पर सारा case ही t से related है okay term से related है इसलिए so इसके बाद हमें क्या करना है फिर t9 okay सबसे पहले t9 हमें given है तो t9 is equals to a plus n minus 1 into d okay a plus n minus 1 n minus 1 क्या था 8 तो हम यहने इसे 8d कर दिया t9 का value 0 है यहां पर t9 का 0 a plus 8d तो हमें equation का मिल गया a plus 8d is equals to 0 equation number 1 so अभी आगे क्या है tn is equals to a plus n minus 1 into d so यहां पर t19 is equals to a plus 19 minus 1 into d t19 is equals to a plus 18d so t19 is equals to 8d plus 10d okay हमने इसे split कर दिया so यहां पर t19 is equals to क्या मिल जाएगा हमें 0 plus 10d okay because a plus 8d हमें वहां पर पीछे 0 पता है हमने उसे यहां पर put कर दिया okay from 1 हमने लिखा हुआ equation number 1 so t19 is equals to finally क्या है equation number 2 10d okay अभी आगे क्या करना है tn is equals to a plus n minus 1 into d t29 is equals to a plus 21 9 minus 1 into d same अभी यहां पर हमें t29 is equals to a plus 28d so हमने उसे भी वापे 20 plus 8 में split कर दिया so a plus 8d का value 0 है तो हमें इसे t29 is equals to 20d यहां पर हमें from 1 लिखना भी है okay so इसके बाद क्या करना है t29 is equals to 2 into 10d okay 2 into 10d करना है उसके बाद 2 into 10 यहां पर हमने क्या लिखा है 20 20 कैसा होता है 10 into 2 इसलिए हमने पर इसको split किया इसे नॉर्मल बनाने के लिए जादा कुछ ने so t29 is equals to 2 into t19 because t19 के value क्या है यहां पर 10d okay हमने इसलिए 10d की जगा t19 पूट कर दिया यहां पर from 2 लिख दिया okay so the 29 term is twice the 19th term यह प्रूफ हो गया कैसे क्या प्रूफ हो गया because t29 is equals to 2 into 1919 आ गया okay so हमने यहां पर प्रूफ कर दिया कि 29 टर्म जो है वह 19 टर्म का ट्वाइस है okay so hope इतना तो आपको यह वाली exercise तो मुझे कपका पता है कि आपको समझ में आ गई होगी because यह बहुत easy है पूरा formula का case है और आपको सिर्फ जो question दिया हुआ है उसे easily पढ़के और आपको answer find out करना है अभी आज के लिए इतना ही आगे देखते हैं आगे हम देखेंगे कि इसमें और क्या करना है तो अभी अगली exercise में अगली वीडियो में सिखाने वाली हूँ अगर वीडियो समझा है तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने फ्रैमिली फ्रेंज के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू